नमस्कार, आज मैं आपके सामने एक नया केस लेकर आया हूं और यह केस है urticria या Chronic Urticaria, जिसको Hives या nettle rash भी कहते हैं। आम बोलचाल की भाषा में इसे Pitti उछलना या Pitti कहते हैं और यह किसी बॉडी में एलर्जन की वजह से होती है। बॉडी का अपना हाइपर सेंसिटिव रिएक्शन होता है किसी चीज़ों के प्रति और जगह जगह Pitti जैसे दाने निकल आते हैं। इस बीमारी को होने के बाद सबसे पहला लोग इस पे उपाय करते हैं, कुछ घरेलू उपाय करते हैं, इस पे गेरू वगैरह लगाते हैं या कड़वा तेल वगैरह लगाते हैं और उन सब लगाने का कोई फ़ायदा नहीं होता है क्योंकि उसका लगाने से कोई मतलब नहीं है। दूसरा, जब बहुत दिनों तक एलर्जी होता रहता है तो पहले तो लोग सिट्रिजिन या एलाग्रा इस टाइप की टैबलेट्स वगैरह खाते रहते हैं। उसके बावजूद जब ठीक नहीं होता है तो डॉक्टर्स के पास जाते हैं और डर्मेटोलॉजिस्ट उनको सलाह देते हैं एलर्जी टेस्ट की। एलर्जी टेस्ट बॉडी में अलग अलग तरह के एलर्जेंस को इंजेक्ट करा के करीब 140-50 तरह के एलर्जन से आपका टेस्ट किया जाता है और करीब 15, 20, 30 चीज़ें ऐसे आपको बता दी जाती हैं कि इन चीज़ों से आपको लाइफ टाइम बचना है। पृथ्वी पर रहते हुए अधिकतर उन चीज़ों से बचना लोगों के लिए संभव नहीं हो पाता है। यह लड़की जो मेरे पास आई थी, इसको पिछले 5-6 सालों से urticria की प्रॉब्लम थी। पूरी बॉडी में अलग अलग तरह के लाल लाल रैश आते थे। इसने जब पहली बार मेरे पास दिखाया तो मैंने इसका पूरा केस देखा और मैंने इनको पूरा ट्रीटमेंट की प्रक्रिया समझाई। आपको मालूम है कि मैंने बाल द्वारा चिकित्सा पद्धति को अपनाया है अपनी क्लिनिक में और रोगी का इलाज केवल बाल द्वारा किया जाता है। एक बाल को लेकर एक पर्टिकुलर दवा में लगाया जाता है और उसी से रोगी ठीक होता रहता है। इनको विश्वास नहीं हुआ, ये वापस चली गई और 5-6 दिन तक इन्होंने स्टडी किया मेरे वेबसाइट के बारे में, मेरे पेशेंट्स के बारे में, मेरे क्योर्ड केसेस के बारे में। मैंने इनका ट्रीटमेंट स्टार्ट किया और बहुत जल्द एक महीने के अंदर ये इनका पूरी तरह से urticria ठीक हो गया। आज 22 सितंबर 2021 को मेरे पास ये फिर से आई हैं और देखिए जो जून में मेरे पास आई थी और अभी आज केवल मात्र 3-4 महीनों के अंदर इनका जो पिछले 6 साल से समस्या थी, इन्होंने होम्योपैथी, एलोपैथी, डर्मेटोलॉजिस्ट से सबसे दवा ली थी और ठीक नहीं हो रही थी और देखिए ये किस तरह से ठीक हुई। urticria का होम्योपैथी में इलाज संभव है। बहुत तरह की होम्योपैथी में दवाइयाँ होती हैं, आर्सेनिक एल्ब है, बोविस्टा है, काली कार्ब है, एपिस्मेल है, लेकिन कोई पर्टिकुलर दवा का मैं आपको नाम नहीं बता सकता। हर रोगी की दवा अलग होती है, जैसा जिसका लक्षण होता है। इस रोगी को जो मैंने ठीक किया था, यह रोगनी ठीक हुई है लाइकोपोडियम के नाम की दवा से। अब मैं आपको लाइकोपोडियम नहीं दे सकता हूं क्योंकि हो सकता है आपके लक्षण अलग हो, तो इसलिए हर रोगी की दवा होम्योपैथी में अलग होती है। यदि आपको इलाज लेने की आवश्यकता है तो आप किसी अच्छे होम्योपैथ से मिलें जो आपके लिए एक सिंगल मेडिसिन का सिलेक्शन कर सके।
तो हमको एकदम वर्स्ट कंडीशन होने लगी थी, मेरे को ये फिर से फैलने लगा था। फिर क्या कहते हैं, फिर Pitti वित्ती भी बहुत होने लगी, मेरी आँख वाँख सूज जाती थी एकदम, मतलब।
ऐसा नहीं होता, होम्योपैथिक दवाई कभी भी रोग को बढ़ा के नहीं घटाती। गलत जानकारी दी है होम्योपैथ ने आपको।
तो उन्होंने यही बोला, हमें तो इतना पता नहीं था इसके बारे में, तो सर बस वही चीज़ें हैं। और
अभी ये एलर्जिक डर्मेटाइटिस है आपको, urticria है और आपको साथ में प्रॉब्लम है इंडाइजेशन वगैरह का भी प्रॉब्लम था।
जी सर।
ये कब से है?
इंडाइजेशन तो मतलब अभी जैसे अभी मतलब रेगुलर नहीं रहता है, जब हम ऐसा चीज़ें खा लेते तो ही है, नहीं तो नॉर्मल रहता है, इतना कोई वो नहीं है।
अच्छा,
सर हर जगह गए, बस निराशा ही में है।
निराशा नहीं, यहाँ के बाद फिर नहीं मिलेगा आपको, यहाँ फिर ठीक कर देंगे।
Yes sir. सर बस उम्मीद है क्योंकि अब मेरी भी शादी वादी लग रही है तो बहुत ज़्यादा सर पूरे बॉडी।
तो इसमें खुजली होती है, इचिंग होती है और पूरे वाटरी डिस्चार्ज निकलते हैं।
Yes sir. हम्म।
और क्या दिक्कत होती है?
बस सर फोटो दिखाया था मैंने अभी सर को।
हाँ, वो तो हमने देख लिया, सब ब्रेस्ट के नीचे भी है पूरा, थाइस पे भी।
और हाथ का भी है।
हाँ हाँ हाँ, जहाँ जहाँ फ्लेक्शन, जहाँ जहाँ पे पसीना रुकता है वहाँ वहाँ फोल्ड्स पे ज़्यादा है ना आपको।
जी सर। जी सर।
हाँ ठीक है।
जी सर। पूरा पूरा सर, ये पैर में भी बहुत होता था मेरे यहाँ पे पूरा, उसकी वजह से।
हम्म हम्म हम्म
और छोटे छोटे पहले अभी कुछ महीने पहले की बात है, छोटे छोटे एकदम दाने निकलने लगे थे एकदम पूरे उसमें, मतलब Pitti के, मतलब जो बहुत खुजली होती थी, तो उसकी वजह से जितनी खुजली की मेरे पूरे दाग पैर में पड़ गए मेरे, उसके पूरे पूरे थाई में, पूरे बॉडी में, ऊपर नीचे हर जगह, क्योंकि पूरी बॉडी में हुआ था वो।
हम्म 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 हम्म। ठीक है, चलिए इलाज करते हैं, ठीक हो जाएगा। ली जाएगी, उसके बाद एक दवा का चुनाव किया जाएगा। जिस दवा का आपके लिए चुनाव किया जाएगा उसको देने के दो तरीके हैं। पहला ट्रीटमेंट का तरीका जैसे सारे होम्योपैथिक डॉक्टर देते हैं, मीठी गोलियों में खाने के लिए देते हैं, हाँ, जैसा अभी तक आप खा रही थी।
जी।
लेकिन मेरे ट्रीटमेंट का तरीका थोड़ा सा अलग है, मैं अलग तरीके से करता हूँ इलाज। इस ट्रीटमेंट के तरीके को कहते हैं बाल द्वारा होम्योपैथिक चिकित्सा पद्धति या मेडिसिन एनर्जी ट्रांसमिशन। इस पद्धति में ऐसे ही कांच की शीशी ली जाती है, इसमें इस दवा को डाला जाता है और आपके सर का एक बाल इसमें लगा दिया जाएगा और इसी से तरंगों द्वारा दवाई आपके शरीर में पहुंचती रहेगी। ना आपको कुछ यहाँ से खाने को मिलेगा ना लगाने को मिलेगा। सभी रोगियों को ऐसे ही ठीक करते हैं, आप भी ऐसे ही ठीक होंगे। पढ़ी तो थी आप बाल से हम इलाज करेंगे।
हाँ, पहले नहीं मालूम था मुझे इतना।
हाँ हाँ, फिर आपने सब पढ़ा, देखा, समझा।
बाद में यूट्यूब आपका चैनल देखा मैंने, काफ़ी वीडियो, सारी वीडियोस ऑलमोस्ट देख ही ली मैंने।
हाँ हाँ।
बहुत बहुत ही इंस्पायर हुई मैं वीडियो देखने के बाद, तो मुझे लगा कि बस अब कहीं जाना ही नहीं है, मतलब आप ही के पास आना है ट्रीटमेंट के लिए मुझे।
निकला है। ये कितनी देर रहता है बेटा ये?
पूरा पड़ा पड़ा। ये सर पूरे दिन रहता है, अगर हम सिट्राजिन नहीं खाएंगे तो ये पूरा रहेगा। ये मतलब
वाकई में तुम्हारी बहुत स्किन
सर ये फंगल इन्फेक्शन की वजह से हो गया था पूरा। ये जो पूरे दाने हैं वो सब उसकी वजह से हुआ था। इतना इचिंग होता था कि मैंने चाकू से खुजाया है सर, सच में बहुत ज़्यादा इचिंग होता था मुझे।
उससे हो जाएगा। पैर वाला दिखाओ।
सो ये अभी तो हल्के हल्के कम हो गए हैं क्योंकि टाइम थोड़ा सा हो गया इसलिए।
ठीक है, आप इसकी फोटोग्राफ्स ले लेना अपने घर पे आराम से देखें।
urticria के तो है मेरे पास बड़ी बड़ी पिक्चर्स।
हाँ, तो हमको भेज भेज दो, भेज दो, भेज दो।
बहुत असर हुआ है सर, मैं बहुत खुश हूँ सच में। आपको बहुत thank you बोलना चाहती हूँ क्योंकि मैं इतने साल से परेशान थी। आपने जब फर्स्ट टाइम देखा ही होगा मुझे, मैं बहुत परेशान थी, इवन इतना रोती भी थी कि मेरे ही साथ ऐसा क्यों हुआ। लेकिन अब तो मैं कहूँगी कि urticria का तो मतलब सिट्राजिन खाए हुए मुझे जब से मैंने आपका ट्रीटमेंट लिया है 1.5 महीना हो ही रहा होगा I think, 1 महीना।
हाँ, आपका 19 जून से ट्रीटमेंट चालू हुआ है।
हाँ तो हाँ 19 जून के बाद, हाँ तो वही मतलब हाँ तो उसी के बाद से कुछ उसी के 10 दिन के बाद से फिर मेरा सिट्राजिन खाए हुए इतने टाइम हो गया है।
19 जून का तो आप पहली बार आई थी, तब तो आपने ट्रीटमेंट नहीं लिया था। 25 जून से ट्रीटमेंट चालू हुआ था। हाँ,
मुझे बहुत फ़ायदा हुआ।
और पहले डेली खाती थी?
डेली खाना पड़ता था मुझे, मतलब बड़े बड़े आपको स्पॉट्स मैंने दिखाए थे कि इतने बड़े बड़े, इतनी इचिंग और रात भर नहीं सो पाती थी मैं।
हाँ हाँ।
लेकिन अब तो मतलब खाए हुए मुझे, और मैं आपकी इतनी तारीफ हर अपने दोस्तों के साथ करती हूँ और मेरे कुछ दोस्त हैं उनको भी ट्रीटमेंट के लिए ज़रूरत है, तो मैंने किसी को नहीं सजेस्ट किया।
<laughs> कितना कठिन होता है ना लोगों को समझाना कि बाल से इलाज होता है।
मैंने कहा बस तुम मेरे पास आओ, मैं दिखवा दूंगी तुम्हें डॉक्टर, मेरे इतने अच्छे डॉक्टर हैं।
जी जी,
तो वही है कुछ दोस्त लोग हैं तो लेके आऊँगी आपके पास, क्योंकि मुझे इतना फ़ायदा हुआ है, मुझे बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा हुआ आपका ट्रीटमेंट से।
ठीक है,
और फंगल इन्फेक्शन का भी जो मतलब डर्मेटाइटिस का था उसका भी बहुत काफ़ी फ़ायदा हुआ है, काफ़ी मतलब अब कुछ मुझे नहीं होता है फ़िलहाल, लेकिन बस हल्का सा जो ब्रेस्ट के नीचे है वो थोड़ा सा है अभी, अदरवाइज़ तो और कुछ।
ठीक है। आप अनुभव साझा कीजिए, बाल से इलाज का क्या अनुभव रहा?
मैं तो फर्स्ट टाइम सुनी थी तो मतलब मुझे तो थोड़ा सा डाउट है, मैंने कि क्या चीज़ें हैं, मैंने क्यों कभी सुना ही नहीं था ये चीज़ें कभी भी।
तो पहली बार जब आप 19 जून को आई थी तो मैंने आपको बताया था बाल से हम इलाज करें।
हाँ, बाल से तो फर्स्ट टाइम तो मेरे को मतलब इसी वजह से मैं चली गई थी। मैंने कहा यार ऐसा कैसे ट्रीटमेंट हो सकता है, मुझे थोड़ा सा ट्रस्ट नहीं हुआ था।
हाँ हाँ।
बट मैं जब घर गई तो आपके बारे में मैंने देखा काफ़ी चीज़ों को, मतलब जो ट्रीटमेंट आप देते थे यूट्यूब चैनल पे आपके देखा मैंने, आपके रिव्यूज़ देखे काफ़ी, तब मुझे ट्रस्ट हुआ कि नहीं अब कराना चाहिए। तभी मैं दोबारा फिर आपके पास आई थी इसी वजह से कि हाँ मुझे अब जाना है। तो
हमको तो ऐसा भी लगता है थोड़ा सा भर गया है, थोड़ा चेहरा भी खिल गया।
<laughs>
Pitti निकलती थी, जल Pitti, वो कैसा है अब?
जी।
Pitti निकलने वाला एकदम
Pitti तो ठीक है अब बिल्कुल, हाँ एकदम ठीक है, मतलब होती ही नहीं अब।
बहुत अच्छा।
जी।
पूरी बॉडी में पहले आपके हमारे पास फोटोग्राफ्स हैं सब।
अरे बहुत है सर, मैं तो रोई हूँ कितना ज़्यादा, मैं झेली हूँ मैं इतने साल, वो तो मैं इस चीज़ का।
कल मेरे पास एक पेशेंट आई थी, सब कुछ उनको समझ में आया, लेकिन कह रहे थे कि बाल से इलाज कैसे हो जाएगा, उन्होंने ट्रीटमेंट ही नहीं लिया।
जी। हाँ सर, थोड़ा सा पहले होता है ना कि हम हमारे लिए भी पहले ये नया ही था एकदम, हमने भी कभी सोचा ही नहीं था। एक बार मैं भी आई थी तो मैं चली गई थी, बट मैंने आपके बारे में काफ़ी देखा, तब मैं दोबारा आई हूँ।
हाँ,
तो वही चीज़ है, वो भी उनके भी थोड़ा सा एकदम सोचना गलत नहीं है, क्योंकि पहली बार सुनने में तो लगता ही है कि हाँ कैसे इलाज हो सकता है। लेकिन
हमारे ट्रीटमेंट के पहले कहाँ कहाँ दिखा चुके थे तुम?
सर मैंने बहुत डॉक्टर्स को देखा, कम से कम 5-6 डॉक्टर्स को दिखाया, और मुझे ये बीमारी हुई है 5-6 साल से ऊपर ही हो रहा है। तो मतलब डॉक्टर रतन को भी दिखाया है, और डॉक्टर संजय होम्योपैथिक के हैं, उनको दिखाया है, और बहुत से डॉक्टर्स को देखा, इवन तलवार, डॉक्टर तलवार को भी दिखाया था मैंने।
और तुम्हारा ट्रीटमेंट मैंने चालू किया है। हाँ हाँ। हमने तुम्हारा ट्रीटमेंट स्टार्ट किया 25 जून से।
जी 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 जी।
हाँ, और आप एक महीने के अंदर ठीक हो गए।
1-1.5 महीने में सच में, मतलब Pitti तो मैं यही मैं सर रोज रात में मुझे होती थी, और मैं इवन कंघी से और इससे किस किस चीज़ों से इचिंग करती थी, बहुत ज़्यादा उससे रिलीफ मिला। मतलब Pitti तो होती ही नहीं मुझे, उससे भूल गई मैं कि होती थी मुझे कभी। ये
ठीक है। जो पेट की समस्याएं थी उसमें क्या फायदा हुआ?
पेट का भी नहीं है अभी तो फिलहाल, गैस का कोई इतना प्रॉब्लम नहीं है मुझे, ज़्यादा नहीं है, मतलब बहुत ज़्यादा वैसे खा लो और फिर लेट जाओ तब थोड़ा सा होता है, नहीं अदरवाइज़ तो नहीं होता है।
अगर आपको इस क्लिनिक से इलाज लेने की आवश्यकता है तो आप क्लिनिक आकर दिखा सकते हैं या ऑनलाइन ट्रीटमेंट भी अवेलेबल है। ऑनलाइन ट्रीटमेंट लेने के लिए एक लिंक पड़ा हुआ है वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उसमें जाकर क्लिक करें और वीडियो कंसल्टेशन से अपने आप को दिखा सकते हैं। यदि यह वीडियो आपको पसंद आए तो इस वीडियो को आप लाइक कर सकते हैं। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए ये बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा। धन्यवाद।